सरदार शोहर में कोरोना वैक्सिनेशन के तीसरे चरण को लेकर बैठक ली गई है जोहां इस बैठक में उपखंड अधिकारी रीना छिंपा परधान निर्मला राजपरोहित विकास अधिकारी दुर्गा राम पारिक तैसिलदार कुटेद्र CMHO विकास सूनिस शामिल हुए है बैठक में बिलॉक CMHO ने बताया है कि 60 साल से ज्यादा उम्र के और 45 साल से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सिन लगाई जाएगी साथी उन्हों ने बताया है कि सरदार शोहर तैसिल शेत्र में 24 सामुदाइक केंद्रों में टीका करण की सुविधा की गई है वहीं विकास अधिकारी दुर्गा राम पारिक ने सभी जन प्रतिनिधियों और आम जन से टीका करवाने की अपील की है सरकार दोरा कोरोना वैक्सिनेशन का तरण शुप हो जगा है इसमें जो 60 प्लस एच के लोग है उनका टीका करण की आधना है तो उन लोगों को मोबलाइज करने के लिए आज हमने पंचायत समीती के सभी सदस्यू प्रदान जी और सभी ग्राम पंचायतों के सभपंचों के एक मीटिंग रखी थी उनको हमने सूची दिया ताकि वो पब्ली को मोबलाइज कर सके जब भी सेशन हो तो हमारा टार्गेट यह रहेगा कि साथ प्लस का कोई भी वेक्ती जो है उन टीका करंट से ना चुप लिए तो